दिसेंट की आवाजों से खबरों के बनने का दौर है एक के बाद एक एहम केसों पर सुप्रीम कोट के फैसले आ रहे हैं अयोध्या, आधार, सबरी मला, पांच मानवदिकार कारेकरताओं की गिरफतारी इन सब पर देश की सर्वोच अदालत ने फैसले सुनाए हैं उसमें असहमती यानि डिसेंट का जो जज्जमेंट है उस पर खूब चर्चा रही इन चर्चाओं और हवा के रुख को भाबते हुए हम शुरुवात करते हैं न्यूस क्लिक पर, मीडिया पर खरी-खरी कारेकरम की देश में एक बार फिर युद्धुनमात फैलाने की कोशिश की जा रही है और बहुत तेजी से ये कोशिश हो रही है इसका सबसे बड़ा जुलंत उदाहरंड 2016 सितंबर में जो पाकिस्तान के खिलाफ सर्जिकल स्ट्राइक होई थी उसके दो साल पूरे होने पर भारा सरकार जो उत्सव मना रही है जो पराकरम पर्व मना रही है उसकी कारेकरम में देखी जा सकती है उसकी रिपोर्टिंग में देखी जा सकती है तमाम टीवी चैनल अखबार एक ही सुर में अंध राष्ट भक्ती की धारा बहा रहे हैं प्रधान मंत्री नरेन मोदी ने जोतपूर में तीन दिवसी पराक्रम पर्व का उधगाटन किया और ठीक इससे पहले आप ध्यान दीजे ठीक जब यह होने वाला इससे पहले सर्जिकल स्ट्राइक का दो साल पहले जो सर्जिकल स्ट्राइक हुई है उसका एक वीडियो मीडिया में बहुत सोचे समझे धंग से लीक किया जाता है और तमाम मीडिया चैनल इसी जो वीडियो पर खबरें खेलना शुरू करते हैं, डिसकेशन शुरू करते हैं, पैनल बठाया जाता है और उसमें बताना की कोशिश होती है कि जो लोग उस समय सवाल उठा रहे थे सर्जिकल स्ट्राइक पर, वो किस तरह से देश के विरोध में सवाल उठा रहे थे, वो देश के सेना के खिलाब सवाल उठा रहे थे, वो देश की मारक शक्ती के खिलाब सवाल उठा रहे थे, और इस तरह से आप आएंगे कि पूरे की पूरे मीडिया में और खास सो से टीवी न्यूस चैनल के जो स्टूडियोज हैं वहाँ पर, यह ब गिर्द गिर्द पूरा का पूरा एक वितान पूरी की पूरी अवधारना विक्सित की जाती है तमाम जो एहम मुद्दे हैं उनको पीछे ढकेल दिया जाता है आज की तारीक में कोई आज की तारीक में तैयार हैं और 2019 जी हाँ 2019 में जो आम चुनाओं होने वाले हैं इसके लिए जो भाश्पा एक रणीती बनाना चाहती है उसमें एक एहम काम करने के लिए मीडिया तैयार हमें दिखाई देता है कि वो इसे ही प्रोगेट कर रहा है इसे ही फैला रहा है इसी के इर्दगिर्द डिसकेशन कर रहा है आखिर ऐसा क्यों कर रहा है मीडिया मुझे लगता है कि जो लोग देख रहे हैं उनके दिमाग में जिस तरह का अंधर राश्वाद पाकिस्तान के खिलाफ नफरत का पूरा महौल और उसी के इर्दगिर्द सुश्मा स्वराज का बायक कोशिश हमें दिखाई देती है जब सुप्रीम कोट का फैसला आता है जो बहुत एहम फैसला है जो पांच मानवदिकार कारकरता हूं कि गिरफतारी हुई थी महराश्ट की पुने पुलिस न जिनको गिरफतार किया था और बताया था कि यह लोग एक बड़ी साजिश का हिस है भीमा कोरेगाओं मामले में उस पर जब सुप्रीम कोट फैसला देता है उस फैसले में वो साफ साफ यह कहता है कि इनको भी चार हफते तक और नजर बंद रखना चाहिए इनके जुडिशल मदद मिलने की कोशिश जो लोग करना चाहते हैं वो कर सकते हैं लेकिन साथ ही स जो बहुमत का फैसला है वो यह कहता है कि सिर्फ डिसेंट का मामला नहीं है और सबूत भी हैं यह तमाम चीजें होती हैं जिसके मीडिया रिपोर्टिंग करता है और उसी समय उसी दिन रोमिला थापर और बाकी पांश लोग जो याची करता है वो एक प्रिस कॉन्फरेंस क देखिए यह पूरे मामले को किस तरह से अर्बन नकसल का मामला दुबारा पुनर जीवित होता है मीडिया स्टूडियोस पे खास और से रिपब्लिक टीवी जो इसके लिए बहुत मशूर रहा है लेकिन वो एक वितंडा फिर दुबारा रशने की कोशिश करता है कि किस तर पूरा मामला बनाने की कोशिश होती है टीवी निउस स्टूडियो में कि इन तमाम लोगों को भी अब निप्टाया जाना चाहिए क्योंकि यह लोग देश के खिलाफ है मामला सिर्फ उन पांच लोगों तक नहीं रहता है वहां एक लगातार प्रेस का फुटेश दिखाया जाता है जिसमें अरुंदुती राय से लेकर जिगनेश मेवानी और बाकी तमाम लोग इस गिरफतारी पर सबाल उठाते हैं उस प्रेस कांफरेंस को सुप्रीम कोट के इस फैसले के साथ जोड़कर पूरा का पूरा निर्नायक धंग से यह बताने की कोशिश होती है कि सुप्रीम कोट ने फैसला दे दिया है कि यह पांच लोग दोशी है और इनके पक्ष में जो लोग बोलने वाले हैं वे भी दोशी हैं यह जो अवधारना विक्सिस सुप्रीम कोट के इस फैसले के बाद की गई यह बहुत खतरनाक है और इसी तरह से ख़बरों के बारे में हम देख सकते हैं कि जब आधार पर फैसला आया तब भी तकरीबन यही भूमिका रही वह भी फैसला बहुमत और अल्पमत का था वहां भी जस्टिस चंदरचूर ने अपनी असहमती का फैसला सुनाया था लेकिन मीडिया में जो खबर थी कोईकि पहले से एक खेमा जो मीडिया का था वह लगातार यह बताने की कोशिश कर रहा था कि आधार पर जो लोग आपत्ती कर रहे हैं उनकी आपत्ती सही नहीं है और इसलिए उनकी आपत्तियों को जगा बहुत कम मिली दिक्कत यह है कि मीडिया खुद जब एक ट्राइल करने लग जाता है चाहे वो पांच कारे करताओं की गिरफतारी के मामले में हमने देखा हो या इस मामले में देख रहे हैं वहाँ पर मीडिया साथ साथ खड़ा हुआ है तकरीबन वही भाषा बोल रहा है जो सरकार चाहती है इसी तरह से राफेल वाले मामले में जो कवरेज हुई जब रवी शंकर प्रसाद ने एक मीडिया कर्मी को बोला कि राहुल गांदी की जो बत्तमीजी है उसका जवा प्र बोलन चल रहे हैं और लोग प्रधान मंत्री से सवाल पूछना चाहते हैं कि आखिर इस डील में जो घोटाला हुआ है इस पर वह चुपी क्यों साधे उमें और उनकी खुद जो व्यक्तिकत भूमी का है उस पर चुपी साधे क्यों में है लेकिन मीडिया जहां सवाल चाहिए कि अब मीडिया की भूमी का यह नहीं है कि उस पर जो सीधे सीधे सवाल उठाया जा रहा है उस पर बात करें उस पर कम से कम आपत्ती तो जता है महात्मा गांधी को याद करते हुए प्रधान मंत्री नरेन मोदी और उनकी सरकार एक बार फिर स्वच्चिता पर महापर्व आयोजित कर रही है और इसके इर्दगिर्द धेरों कायक्रम कर रही है और उसके बारे में मीडिया की रिपोर्ट्स हमें देखने को मिली रही है नहीं मिल रही इस पर ध्यान ना तो सरकार का है और ना ही हमारा जो मुख्यधारा का मीडिया है जिस तरह से उसे इन दोनों को जोड़ने का सवाल करना चाहिए था वह सवाल नहीं हुआ यह हमारी मुझबूरी है जुरूत नहीं है हमारी मुझबूरी है और उसका फाइदा उठारी गोवर्मिटिस की जुम्यवारी है पिशली दिल्ली में सीवर में जो मौते हुई है उसको लेकर एक विशाल प्रदर्शन हुआ सफाई करमचारी आंदोलन की तरफ से जिसमें बड़े पैमाने पर मीडिया भी आया बड़े पैमाने पर खबरे भी बनी लेकिन देखिए कि वहां पर आपको साफ दिखाई देगा कि जो अंग्रेजी का मीडिया है जो वरनकुलर मीडिया है जो हिंदी का मीडिया है उसमें खबरों को लेकर किस तरह से एक बिल्कुल दूसरा दृष्टिकोन आपको दिखाई देता है अंग्रेजी के अखबारों में जहां ये प्रमुक्ता से खबर चपी लेकिन हिंदी के कि अख़बार खास तोर से अगर आप गैनिक जागरान उठाई जिसके बारे में कहा जाता है कि सबसे ज्यादा बिकता है वहां पर दो लाइन भी खबर इस बारे में नहीं थी जहां सैकड़ों की तादात में सफाई करमचारी जंतर मंतर पार्लेमेंट स्ट्रीट पे उत्रे ह हुए थे और वहां पर सिर्फ वही उत्रे नहीं हुए थे सीवर में जिन्होंने मौते गवाई हैं उनके परीजन आए हुए थे महिलाएं आई हुई थी बच्चे आए हुए थे और लगातार बोल रहे थे कि इन मौतों को रोका जाना चाहिए क्योंकि जो उनके साथ हुआ वो किसी के साथ नहीं होना चाहिए सवाल ये उठता है कि आखिर उनका दुखदर्द मीडिया के इस बड़े हिस्से को उस तरह से क्यों नहीं दिखाई दिया इस पे उस तरह की रिपोर्टिंग क्यों नहीं हुई क्योंकि ये अखबार जो हैं ये लोगों के घरों तक है वहां से आई हुई ये लोग थे लेकिन इन लोगों की जो कहानिया थी वह मीडिया को दिख रही थी लेकिन उस मीडिया को नहीं दिख रही थी जहां से इन लोगों का सीधा सीधा तालुक है और इस बात का उन्होंने अफसोस भी जताया बाद में जब हमने उनसे बात च है स्वच्छता का परव चल रहा है जहां लोग जाड़ों लगाने के लिए उसके प्रुषार प्रसार में कोई कमी यह चोड़ता है यह जो भेद भाव क्या 아कारण है जो इतने बड़े पैमाने पर अठारा सो से ऊपर की मौते हो चुकी है जिसके बारे में आज की तारीक तक प्रधान समस्राइबक मंत्री नरेन मोदी नेएक शब्द नहीं बोला है उसको सिवर्मने वालों को क्यों नहीं मिल सकते हैं टेकनोलोजी वहां क्यों नहीं पहुच सकती है यह जो सारे सवाल हैं जो हमारे लोकतंत्र से जुड़े हुए सवाल है इन पर मीडिया की जो चुपी है या अंदेखी है कि जो अंसीन इंडिया है अद्रिश भारत है इसके बारे में हम अपनी चुपी कप तोड़ेंगे मुझे लगता है यह सवाल बहुत एहम सवाल है क्रांथिकारी नेता और विचारक भगा सिंग ने 1928 में अपने एक एहम लेख में अखबारों की भूमिका के बारे में बात की थी उन्होंने कहा था कि अखबारों की असली कर्तव्य शिक्षा देना लोगों से संकीरता निकालना साम्प्रदाइक भावनाएं हटाना परस पर मेल मिलाब बढ़ाना और भारत की साजी राष्टियता बनाना है लेकिन इन्होंने अपना मुख कर्तव्य अग्याता बढ़ाना संकीरता का प्रचार प्रसार करना साम्प्रदाइक बनाना लड़ाई जगड़े करवाना और भारत की साजी राष्टियता को नख्ष्ट करना बना लिया है आज की तारीख में उनका ये कथन अखबारों टीवी चैनलों पर कितना सही साबित होता है ये बहुत बड़ा सवाल हमारे सामने है इस सवाल आपके सामने रखते हुए अगले हफ़ते तक के लिए मैं लेती हूं विदा तब तक दीजिए इजाज़त फिर करते हैं मुलाकात शुक्रिया करता है